बहुत बार ऐसा होता है कि हमारी परेशानी का कारण हमारे अपने ही जानने वाले होते हैं, हमारे अपने ही रिश्तेदार होते हैं, जिनको हम अपना समझते हैं, वो उनको कोई मतलब नहीं होता हमारी परेशानी से, उनको तो बस परेशान करने से मतलब होता है। आज इसी से निजात पाने का उपाय आपको बता रही हूँ। Hi everyone, my name is doctor Uma Shree. मेरे चैनल में हमेशा आपका स्वागत होता है। आज भी आपका स्वागत करती हूँ। आशा करती हूँ मेरे सब्सक्राइबर खुशहाल ज़िंदगी बसर कर रहे होंगे। मेरी ब्लेसिंग्स हमेशा उनके साथ में होती है। तो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। आज मैं आपको ऐसे उपाय बता रही हूँ जिनको करने से आप हर परेशान करने वाले से मुक्त हो जाएंगे, अर्थात वो आपको परेशान करना भूल जाएगा, बल्कि वो खुद ही परेशान होगा, इतना ज़्यादा परेशान होगा कि आप सोच भी नहीं सकते। तो आइए वीडियो चालू करते हैं। अगर आपको ऐसा शत्रु परेशान कर रहा है जो आपका गुप्त शत्रु है, जिस जिसके बारे में आप नहीं जानते हैं, तो ये प्रयोग आपके बहुत काम का है, इसको अवश्य करिए। आप एक चांदी की मछली निर्माण करवा लीजिए, सुनार से चांदी की मछली बनवा लीजिए, या रेडीमेड आर्टिफिशियल भी आपको मछली मिल जाती है तो वो भी चलेगी। आपको क्या करना है, रात्रि को सोते समय उसको अपने तकिए के नीचे रख के सो जाएं। ये डेली करें आप। कुछ ही दिनों में आप देखेंगे कि आपको परेशान करने वाला खुद परेशान हो रहा है। वो गुप्त शत्रु आपके सामने भी आ जाएगा और आपको पता चल जाएगा किसने आपको परेशान किया है। अगर आपकी परेशानी का कारण आपका कोई अपना ही है, घर का सदस्य है, तो ये काम आपके करने से वो आपको परेशान करना भूल जाएगा, बल्कि वो खुद ही परेशान होना चालू हो जाएगा। बस आपको ये प्रयोग करना है। आप जब रात्रि को शयन करने जाएंगे तो आपको अपने सिरहाने तांबे का एक बर्तन लेना है और उसमें जल भरकर रखना है। उसमें लाल चंदन का चूरा मिलाना है। प्रातः उठते ही उस जल को किसी गमले या पवित्र पौधे में डाल दीजिए, आपको वो परेशान करना भूल जाएगा। ग्रंथों में तो इसके बारे में लिखा है कि तुलसी के पेड़ में आप आप डाल दें, लेकिन आपके घर में कोई भी पवित्र पौधा हो उसमें भी आप डाल सकते हैं। अगर आपको परेशान करने वाले अनगिनत शत्रु हैं जिनके बारे में आप डिसाइड नहीं कर पा रहे हैं कि कौन सा शत्रु आपका प्रबल है और आपका बुरा चाह रहा है, तो ये प्रयोग आपके बहुत काम का है। आपको लेना है एक प्लेन सफ़ेद पेपर और उस पर काजल से या काजल पेंसिल से या कोयले से उसका नाम लिखना है। अगर आपको संशय है कि कोई एक से अधिक शत्रु हैं तो उनके अलग-अलग ना अलग-अलग कागज़ लेने हैं और अलग-अलग उनको उनके नाम आपको लिखने हैं। उनके नाम वाले कागज़ को चाकुओं में लपेटकर अपने सिरहाने आपको सो जाना है, रखकर सो जाना है। लेकिन ये काम आपको सावधानी से रखना है, क्योंकि चाकू की नोक अगर आपको चुभ जाती है तो आपको बहुत ध्यान रखना है और आपको ना चुभे ऐसी व्यवस्था आपको करनी है। मतलब तकिया गद्देदार और बहुत मोटा होना चाहिए और उसके नीचे आपको रखना है, तो आपको कोई हानि नहीं होगी और बहुत फ़ायदा आपको होगा। अगर शत्रु पक्ष बहुत प्रबल है तो आप रविवार का व्रत चालू कर दीजिए, इसमें अन्न नहीं खाना है और आदित्य हृदय स्रोत का पाठ भी कर लीजिए, आपको बहुत फ़ायदा कुछ ही दिनों में होने लगेगा और जो शत्रु पक्ष है वो शत्रुता भूल जाएगा। गुरुवार के दिन शत्रु का नाम लिखें और उसको शहद की शीशी में डिप करके कहीं गाड़ दें। आप देखेंगे कि शत्रु शत्रुता भूल कर आपका मुरीद हो गया है, आपका प्यार करने वाला हो गया है। तो आज के वीडियो में मैंने आपको कुछ जानकारी दी कि आपको परेशान करने वाले से कैसे मुक्ति पाएँ और अगर आपका अपना ही कोई परेशान कर रहा है तो कैसे मुक्ति पाएँ। I hope ये वीडियो आपके लिए बहुत यूज़फुल रहा होगा। अगर यूज़फुल रहा है तो लाइक करने में कंजूसी मत करिए मित्रों, और इस ऐसी जानकारी सबसे शेयर भी किया करिए। शेयर करने से आपको पुण्य की प्राप्ति होती है, सबकी ब्लेसिंग्स और दुआ मिलती है और आपके थ्रू मुझे भी ब्लेसिंग्स और दुआ की प्राप्ति हो जाती है। इसी तरह की वीडियो आप देख सकते हैं यूट्यूब पर। मेरा नाम है डॉक्टर उमाश्री और मेरे नाम को आप सब टाइप करिए डॉक्टर उमाश्री, मेरे वीडियो आपके सामने आ जाएंगे जो तरह तरह से आपको लाभ की प्राप्ति कराएंगे। आप मुझसे ज्योतिषीय परामर्श भी ले सकते हैं, इसके डिस्क्रिप्शन में ईमेल आईडी के ज़रिए संपर्क करना पड़ता है और एक ये सर्विस चार्जेबल है, होती है मित्रों। तो डॉक्टर उमाश्री यानी मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप पहली बार विज़िट कर रहे हैं तो, और ऑल पर क्लिक करिए जिससे इसी तरह की जानकारी भविष्य में आपको मिलती रहे और लाभ लाभ की प्राप्ति करते रहें। तो आज का मैं वीडियो समाप्त करती हूँ। प्यारे मित्रों, बहुत बहुत धन्यवाद।